नमस्कार दोस्तों, इसमें Haryana teacher eligibility test HTET जो होता है उसका सिलेबस हम देखने वाले हैं। टीजीटी लेवल की ये वीडियो रहेगी, पीआरटी की भी ऐसी ही आएगी, पीजीटी की भी आएगी और सब्जेक्ट वाइज भी हम डालेंगे। अभी जो टीजीटी का कॉमन पेपर रहता है उसका क्या सिलेबस रहेगा, क्या आपको पढ़ना है वो देख लेते हैं एक बार, और उसके बाद हम पार्ट वाइज सेक्शन वाइज जिस तरह से आपका साइंस का है, एसएस का है, उसमें आपको क्या पढ़ना है, क्या टॉपिक रहेंगे वो उस वीडियो में देखेंगे आगे हम। अभी हम कॉमन सिलेबस लेवल टू का हम देख लेते हैं। जैसा कि आप सबको पता पार्ट वन चार पार्ट में आता है, part one, part two, part three और पार्ट फोर। पार्ट वन में आपका आपको पता चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी आती है आपकी, और ये किससे रिलेटेड आती है, आ, आ, जो आपके बच्चे बड़े हो जाते हैं प्राइमरी वाले में छोटे लेवल के हम जैसे हमारा प्राइमरी सेक्शन रहता है उसके हिसाब से हम पढ़ते हैं। तो इसमें हम टीजीटी में थोड़ा सा मिड का हमें जो है दोनों को कंबाइन करके चलना पड़ता है इसमें कि भी जो प्राइमरी लेवल का है और जो हमारा सीनियर सेकेंडरी लेवल के जो बच्चे होते हैं उनके बीच के हिसाब से कि भी उसकी बीच की कड़ी हम महसूस करते हैं, हमें दोनों चीज़ें यहाँ पे पढ़नी पड़ती हैं। तो इसमें क्या क्या टॉपिक रहेगा, सोशलाइजेशन का प्रोसेस है जो जिसमें सोशल वर्ल्ड है, चिल्ड्रन रहेगा, सोशल जो बच्चे का रहेगा, हम चाइल्ड सेंटर्ड की बात करते हैं यहाँ पे, उसमें टीचर्स, पेरेंट्स, जो बच्चे के इर्द गिर्द सोशलाइजेशन उसकी होती है, उसमें टीचर होता है, पेरेंट्स होते हैं, पीयर्स उसके जो सहपाठी होते हैं, और उन चीज़ों के बारे में इसमें देखते हैं। जो आपको पता ही मोस्ट इम्पोर्टेंट ये रहते हैं आपकी जो थ्योरीज हैं, आप पियाजे की, कोल्सबर्ग की, वाइगोत्स्की की, ये जो है थ्योरी आपको पढ़नी पड़ती है। इनके जो क्रिटिकल थिंकिंग वगैरह है, लैंग्वेज थॉट वगैरह है, जेंडर बायस वगैरह है, ये हमें जो चीज़ें इसमें असेसमेंट वगैरह है वो इसमें देखने को पड़ती हैं। और जो सीसी आपको है, कॉन्टीन्यूस कंप्रीहेंसिव एवेल्युएशन है जो आपकी, इसके पर्सपेक्टिव और प्रैक्टिसेस क्या हैं वो इस चीज़ इसमें हमें ये देखने को मिलती हैं चीज़ें। कॉन्टेक्ट सी सी के बारे में हम इसमें पढ़ते हैं, ठीक है। और जो ऊपर आपकी जो आगे हमारा जो बी पार्ट, इसमें तो आप पहले वाला ए पार्ट सेक्शन बना दिया इन्होंने, जो दूसरा बी पार्ट आपका कंसेप्ट ऑफ इंक्लूसिव एजुकेशन है, जो हमारी जो इंक्लूसिव एजुकेशन है और उसकी अंडरस्टैंडिंग है स्पेशल नीड के जो बच्चे रहते हैं उससे रिलेटेड, स्पेशल नीड यानी कि जो सी डब्ल्यू टाइप के बच्चे रहते हैं या फिर जो हाईली थिंकेबल जो बच्चे रहते हैं, हमारे स्पेशल बच्चे होते हैं, उन बच्चों के लिए ये टैलेंटेड है, क्रिएटिव बच्चे हैं, उनके बारे में चीज़ें हैं वो रहती है। स्पेस इंक्लूसिव एजुकेशन आपकी, इसके अंदर लर्निंग एंड पेडागोजी है कि जी जो बच्चा है वो थिंक कैसे करता है, लर्न कैसे करता है, ओ और जो how and why children fail to achieve the success. और बच्चे जो हम, क्योंकि सभी बच्चे सीखने के लिए स्कूल में आते हैं, लेकिन कुछ बच्चे हैं जो ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ पाते हैं, सीख पाते हैं, कुछ बच्चे हैं जो ड्रॉप आउट कर जाते हैं, नहीं से सीख पाते, तो उनकी सक्सेस का जो कारण है इनमें से क्या रह जाता है, वो चीज़ें इसमें। स्ट्रेटजी जो सोशल सोशल एक्टिविटी से रिलेटेड हैं, जो वो बेसिक प्रोसेस हैं टीचिंग एंड लर्निंग के, वो हमारे को इसमें देखने को पड़ती हैं। साइंटिफिक एविडेंस है जो चाइल्ड है जो है एज ए प्रॉब्लम सॉल्वर कैसे बने, साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन उसके अंदर अप्रोच जो है बच्चे के अंदर पैदा हो वो उसमें हम देखेंगे, इसमें पढ़ते हैं। कॉग्निशन और जो इमोशन बच्चे के रहते हैं वो इसमें पढ़ते हैं। मोटिवेशन एंड लर्निंग है वो इसमें पढ़ते हैं। एरर्स वगैरह हैं जो बच्चे के इसमें एरर है वो इसमें देखते हैं। बच्चे के जो फैक्टर अफेक्ट करता है जैसे पर्सनल और जो खुद का है और एनवायरनमेंट हमारा बहुत बड़ा रोल एनवायरनमेंट भी जो है रोल प्ले इसमें करता है सीखने बच्चे के लर्निंग लेवल के अनुसार, ठीक है। तो ये जो हमारा था जो तीस नंबर का हमारा सेक्शन आता है child development and pedagogy. Child development में आप देख सकते हैं कि भी जो सोशलाइजेशन है उसकी पियाजे की थ्योरीज वगैरह, सीसी वगैरह है, और एजुकेशन आपका जो पेडागोजी से रिलेटेड आगे हम लर्निंग एंड पेडागोजी में इसमें देखा हमने क्या क्या चीज़ें हम क्या क्या थ्योरीज हम यहाँ पे cognition, emotion, motivation and learning वगैरह है, एनवायरनमेंट से रिलेटेड आपकी पर्सनल के रिलेटेड हम उसमें पढ़ते हैं। फिर आगे हमारा आता है हिंदी जो लैंग्वेज पंद्रह और पंद्रह नंबर की तीस नंबर की जो आपके पार्ट टू सिलेबस रहता है उसका लैंग्वेज का क्या रहेगा, लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश का आपकी रहने वाली है। लैंग्वेज हिंदी में आप क्या पढ़ेंगे तो इसमें टू दो पैसेज जो आपके reading and scenes, two passage one prose and drama and एक तो ड्रामा से रिलेटेड जो आपका रहेगा और एक पोएम आएगी जिसके ऊपर जो क्वेश्चंस इसमें रहेंगे कंप्रीहेंशन बेस्ड क्वेश्चन रहेंगे, इंटरफेरेंस ग्रामर उसमें चेक की जाएगी, वर्बल एबिलिटी उसमें चेक की जाएगी, लिटरेसी साइंटिफिक जो है नैरेटिव इस तरह के जो पैसेज वगैरह है वो आपको दिए जाएंगे इसमें। पेडागोजी जो लैंग्वेज डेवलपमेंट क्वेश्चंस भी रहेंगे इसमें, जो पेडागोजी से रिलेटेड क्वेश्चन है लैंग्वेज के वो भी क्वेश्चन इसमें रहेंगे, जैसे कि लैंग्वेज टीचिंग प्रिंसिपल्स क्या है उसके, रोल ऑफ लिसनिंग है, स्पीकिंग है, कम्युनिकेशन स्किल्स हम कह सकते हैं उसमें, फंक्शन ऑफ लैंग्वेज क्या है, क्रिटिकल जो पर्सपेक्टिव क्या है, ग्रामर का रोल क्या है, इस तरह का चैलेंजेस क्या है, लैंग्वेज स्किल क्या है, और जो डाइवर्स क्लासरूम है उसमें क्या डिफ़िकल्टीज क्या चैलेंजेस वगैरह हम देखने को मिलते हैं हमें, वो चीज़ें इसमें देखने को मिलेंगी, हमें पढ़ना पड़ता है। एवेलेटिंग लैंग्वेज कंप्रिहेंशन प्रेफेसिंग जो आपका speaking, learning, reading and writing जो हम पढ़ते हैं इसमें उसका जो एवोल्यूशन वगैरह है वो है। टीचिंग से रिलेटेड जो हमारा टीचिंग लर्निंग टीएलएम जिसको बोलते हैं हम, टीचिंग लर्निंग मटेरियल है, टीचिंग लर्निंग एड्स वगैरह है, मल्टीमीडिया मटेरियल है, मल्टीलिंगुअल रिसोर्स ऑफ क्लासरूम है, रेमेडियल टीचिंग्स वगैरह है, वो इसमें हम देखने को लैंग्वेज के जो हम क्वेश्चन हम सोल्व करेंगे तो उस टाइप के क्वेश्चन हम लैंग्वेज में रहेगा हमारा जो बी पार्ट आएगा, ठीक है। और आगे हमारा लैंग्वेज का तीसरा जो हम देख पाएंगे लैंग्वेज थर्ड सेकंड, इसमें कंप्रिहेंसिव क्वेश्चंस जो रहेंगे इसमें टू अनसीज पैसेज आएंगे जिसमें नैरेटिव्स वगैरह है, साइंटिफिक अप्रोच क्या है, ग्रामर और वर्बल एबिलिटी, जैसे हिंदी में लैंग्वेज हमने देखी थी ऐसे ही सेम इट is जो इंग्लिश में है वो इस तरह की ग्रामर एबिलिटी चेक करेंगे आपकी, कंप्रीहेंशन वगैरह जो उसमें आपकी इस समझने की कैपेबिलिटी आप में कितनी है, आप उस कंसेप्ट को जो वहाँ पे दिया हो उसको अपने उसमें किस तरह से उसके जो कहना चाह रहा है उसके थॉट्स हैं अपने अंदर कैसे उतार पा रहे हैं, कैसे समझ पा रहे हैं, उसके ऊपर क्वेश्चन हैं पूछे जाएंगे इसमें।
पेडागोजी लैंग्वेज से रिलेटेड सेम वही रोल ऑफ लिसनिंग फंक्शनिंग वगैरह है, लैंग्वेज स्किल वगैरह डाइवर्स क्लासरूम से रिलेटेड है, वो कम्युनिकेशन स्किल्स है वो चेक की जाएंगी, एरर एंड डिसऑर्डर वगैरह वो चेक किए जाएंगे, और जो टीचिंग लर्निंग एड्स है, मल्टीमीडिया मटेरियल वगैरह है, टेक्स्ट बुक वगैरह है, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन, रेमेडियल टीचिंग वगैरह उससे रिलेटेड क्वेश्चन है वो पूछे जाएंगे। तो आप देख सकते हैं जो पहले आपका इंग्लिश और हिंदी में आता था आ, कि भी अलग से आपको देखने को मिलती थी संधि विच्छेद वगैरह, वो अलग से आपको देखने को नहीं मिलेगा। आपको देख सकते हैं यहाँ पे इसमें दिया हुआ है कि भी टू पैसेज, दो पैसेज आपके मिलेंगे आपको, प्रोज और ड्रामा, वन पोएम ड्रामा, इस तरह के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, आगे हमारे क्वेश्चंस जो हमारा पार्ट थ्री आता है जनरल स्टडीज़ का। जनरल स्टडीज़ जो तीस नंबर की आती है, तीन भागों में इसको डिवाइड किया हुआ है। हरियाणा जी के है, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग है और क्वांट आपका मैथमेटिक है। तो ये जो जनरल स्टडीज़ का पार्ट है इसमें आप क्या देखने को मिलेगा, दस नंबर का आपको हरियाणा जीके मिलेगी, उसमें हरियाणा करंट अफेयर के भी क्वेश्चन एक दो एक क्वेश्चन आ सकता है, सिविक्स से रिलेटेड, ज्योग्राफी हरियाणा की, लिटरेसी जो लिटरेचर है उससे रिलेटेड, हरियाणा की हिस्ट्री क्या है, हरियाणा का एनवायरनमेंट है या कल्चर कैसा है यहाँ का, यहाँ के ट्रेडिशन कैसे हैं, यहाँ की जो वेलफेयर स्कीम्स हरियाणा गवर्नमेंट ने चलाई हुई है तो वो हरियाणा गवर्नमेंट्स की वेल्थ जो स्कीम्स है, वेलफेयर स्कीम्स है, उनसे रिलेटेड आपको क्वेश्चन है देखने को मिलेंगे। ठीक है, जनरल इंटेलिजेंट है, रीजनिंग के दस क्वेश्चन आएंगे। तो इसमें क्या क्या सिलेबस आप कवर करेंगे, तो इसमें आप जो एनालॉजी है, सिंबॉलिक नंबर एनालॉजी वगैरह होती है, वो नंबर सिस्टम आपका, नंबर क्लासिफिकेशन आपका जो क्लासिफिकेशन का टॉपिक है उसमें नंबर क्लासिफिकेशन है, फिगरल क्लासिफिकेशन आ जाता है, सीरीज से related number series, alphabetical series आ जाती है आपकी, प्रॉब्लम सॉल्विंग आ जाती है, विजुअलाइजेशन, वेन डायग्राम से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, पैटर्न फोल्डिंग और जो है कंप्लीशन आ जाएगा, डेट एंड सिटी मैचिंग आ जाएगा, एड्रेस मैचिंग आ जाएगा, मैच करने के लिए आ जाएगा, कैपिटल लेटर नंबर कोडिंग वगैरह, कोडिंग डिकोडिंग है उससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे, क्लासिफिकेशन से related question, emotional intelligence, social intelligence से क्वेश्चन है, क्रिटिकल थिंकिंग आपकी जो है इस तरह के क्वेश्चन हैं वो पूछे जाएंगे इसके अंदर, जो आपके जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग। तो आप ये जो है आपका पोर्शन है, ये जो मार्क्स कैरी करने का आपका जो बोनस अंक हम इसको कह सकते हैं, जो मैथ के रीजनिंग के आसान क्वेश्चन आपके इसको देखने को मिलते हैं, तो आप इनको टारगेट है, सबसे पहले आप जो टारगेट आप करेंगे तो इनको आप बिल्कुल ना छोड़ें, क्योंकि ये क्वेश्चन है थोड़ा सा टाइम आपका ले सकते हैं, लेकिन आपको मार्क्स आपका हंड्रेड परसेंट आपको दिला के जाएंगे। मैं जब स्टेट दे रहा था तो इनमें से जो है इस जो पोर्शन है ये वाला, इसमें से मुझे थर्टी में से जो है नाइन ट्वेंटी नाइन या थर्टी इतने नंबर इनमें से इस पोर्शन में हमेशा मुझे कैरी मिलते थे हमेशा। ठीक है, तो आप ये पोर्शन आपको है कंप्लीट आपको करना है। ये आसान पोर्शन आपका नंबर कैरी करने का जो पोर्शन है आपका ये रहता है। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड क्या है, आ, जो है मैथ से रिलेटेड, क्वांट से रिलेटेड क्या है, रेशो एंड प्रपोर्शन जो मेन टॉपिक आपके रहते हैं, परसेंटेज है, रेशो एंड प्रपोर्शन है, नंबर सिस्टम से रिलेटेड आपके स्क्वायर रूट्स है, एवरेज वगैरह, प्रॉफिट लॉस है, डिस्काउंट है, टाइम एंड डिस्टेंस है, टाइम एंड वर्क है, है जो ये क्वेश्चन है, ट्रायंगल से रिलेटेड, सर्कल से रिलेटेड आपके क्वेश्चन पूछ सकता है, बेसिक क्वेश्चन है, ट्रिग्नोमेट्री रेशो से क्वेश्चन आपके पूछ सकता है, जो डिग्री एंड रेडियन मेजर के क्वेश्चन पूछ सकता है आपका, जो है हेमिस्फीयर्स वगैरह। तो मेन तो ऊपर वाले में से ही, इसमें से ही जो परसेंटेज आपका ratio proportion, average, interest है, प्रॉफिट लॉस है, डिस्काउंट है, टाइम एंड डिस्टेंस है, टाइम एंड वर्क है, इनमें से आपके ही मैक्सिमम क्वेश्चन है आपके आ सकते हैं। फिर कुछ हाइट एंड डिस्टेंस से क्वेश्चन एक आधा बा दे देगा तो ये अब की बार बार डायग्राम और पाई चार्ट वगैरह वो दे देगा, ठीक है। तो इस तरह के जो क्वेश्चन है आपके पूछे जाते हैं। तो ये जो हमारा नब्बे क्वेश्चन का नब्बे नंबर का आपका बनता है, जो तीन पार्ट हैं, इसके आगे जो हमारी वीडियो आएगी वो सेक्शन पार्ट वाइज आएगी। जैसे आपका साइंस का भी, साइंस का भी हम सिलेबस डाल देंगे, इसके तुरंत बाद साइंस का सिलेबस आ जाएगा, उसके तुरंत बाद आपको एसएस का सिलेबस मिलेगा, इंग्लिश का क्वेश्चन सिलेबस मिलेगा, हिंदी का सिलेबस मिलेगा, तो आप होम साइंस का सिलेबस मिलेगा, तो वो आप देख पाएंगे कि भी किस तरह के आपको क्या अप्रोच करनी है, क्या सिलेबस में आपका दिया हुआ है। तो अभी सिलेबस टीजीटी का सिलेबस आप देख लीजिए, ये आपकी भी गो थ्रू कर लीजिए, आपके पास टाइम बहुत कम है क्योंकि एग्ज़ाम के जो ज़्यादा टाइम नहीं देते, जैसे ही नोटिफिकेशन आता है उसके एक महीने के अंदर ही आपका जो है एग्ज़ाम्स वगैरह आप देख सकते हैं, ठीक है। आप पीछे भी हमने देखा था, आपकी बार भी हमने देख लिया। तो आप जो है सिलेबस के अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन कीजिए, सिलेबस आपके पास रहेगा तो आप टॉपिक वाइज क्लियर कर पाएंगे। और ऐसा अप्रोच लेके आए आपकी भी जो टाइम कम हो और उसमें हमारे टॉपिक्स हैं ज़्यादा कवर हो जाएँ, ठीक है। और जो भी टॉपिक पढ़ें आप अच्छे से पढ़ें, ठीक है, क्योंकि उसमें क्या होता है नेगेटिव मार्किंग तो हमारी है नहीं, लेकिन कभी कभार जब हम ज़्यादा पढ़ने के चक्कर में है जो क्या कर पाते हैं, जो हमें अच्छे से भी आता है वो भी हम वहाँ पे भूल जाते हैं। अब अगर हम ज़्यादा पढ़ेंगे तो जो आप पढ़ते हैं वो क्वेश्चन गलत ना हो, क्योंकि सिक्सटी परसेंट हमें मार्क करना है, ये टॉप नहीं करना कि हमें डेढ़ सौ में से डेढ़ सौ लेना है, ठीक है। तो अभी हम आगे का सिलेबस देख लेते हैं कि क्या कुछ रहते हैं। Thanks for watching video.